पिछले 48 गंटे से नर्मदा आचल में हो रही बारिश के चलते यहां नर्मदा नदी उफान पर है वही तवा डैम के 13 गेट खोले जाने से तवा डैम से 2,96,000 क्यूसिक पानी छोड़ा जा चुका है जिसके कारण नेमावर में नर्मदा नदी का पानी लगातार बढ़ रहा है लेकिन नर्मदा अभी भी खत्रे के निशान से नीचे बह रही है उधर बार ग्रस्त ग्रामों में प्रशासन द्वारा सुरक्षा की दृष्टी से सारे इंतजाम पहले ही कर दिये गए है वहीं चोकिदार ग्राम सुरक्षा समीती तथा ग्राम रक्षा समीती के लोगों को अलट किया गया है ताकि किसी भी प्रकार की स्थिती निर्मित होने से ततकाल कंट्रोल रूम को बनाए उधर SDM शोभा राम सुलंकी एवं तहसीलदार अलका एका ने बाढ़ ग्रस्त ग्रामों का दोरा कर लोगों से संपर्क किया तता उन्हें स्तर्क एवं बाढ़ का पानी बढ़ने पर सुरक्षी स्थान पर चले जाने की सलाहा दी प्रशासन पूरी तहरे से अलर्ट है नर्मदा किनारे स्थित गाउं में प्रशासन ने उसके नुमाइंदों को अलर्ट कर दिया है वही निमावर के नर्मदा टत पर गोता खोर एवं होम गाड के जवानों को तैनात किया जा चुका है निमावर में नर्मदा नदी पर सनान करने वाले श्रधालू को गहरे पानी में नहीं जाने की उचीत सलाह दी जा रही है मोटर बोट एवं गोता खोरों की तैनाती श्रधालू के सनान के दोरा नजर रखे हुए है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए